हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका आपके अपनी यूट्यूब चैनल गाडेनिंग पैसन में मैं हूं शाहिद और आज हम बात करने वाले हैं पिलखन प्लांट के वारे में चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो और बात करते हैं पिलखन के वारे में देखिए मेरे पास यह पिलखन का एक प्लांट है जिसको हम पाकड़ भी बोलते हैं यह प्लांट फैकस फैमिलि को ही ब्लॉंग करता है और आप जानते हैं पाइकस के वह उन्चाई कितने रखा है, इसका जो port का size है, जिसमें हमने इसको लगा रखा है, हमने इसको छोटा इसलिए रखा है, ताकि इसकी जो roots है, वो ज्यादा फैल है ना, और इसकी जो है, ग्रोथ अच्छे से हो, ताकि हम इसको दूसरे port में जब लगाएं, मोंसाई पोर्ट में तो काफी अच्छे से ये गिरोथ करें इसलिए हमने इसको छोटे से कंटेनर में लगा रखा है और इसकी गिरोथ देखिए कितनी अच्छी चल रही है आप देख चकते हैं इसकी जो ब्रांचेस हैं नियू नियू ब्रांचेस भी निकल जोकी हैं इसमें इसकी तीन ब्रांचेस है में और साइड से भी एक दू ब्रांचेस निकल लिए हैं और काफी जादा इस पे जो लेप्स हैं वो भी हैं आप देख चकते हैं कि इसकी जो ब्रांचेस की ठिकनेस है वो भी काफी ठीक ठाक है आप देख सकते हैं ज्यादा कुछ हमें इसमें नहीं करना है वस यह जो ब्रांचेस हैं वो पास-पास हैं इनको हम दूर करेंगे एक वायर की साहता से हमारे पास देखिए वायर है अलूमिनियूम का इसी की मदद से हम इन ब्रांचेस को थोड़ा सा दूर करेंगे तो चलिए कर लेते हैं यह काम देखिए मैंने इस फिर वायरिंग कर रखी है और अब हम इन ब्रांचेस को एक दूसरे से थोड़ा थोड़ा दूर कर देंगे और थोड़ा सा लुक देंगे वोन शाही का बाइर हमें ऐसा लेना है ना ज्यादा मोटा हो ना ज्यादा पतला हो इस टेंप्स के हिसाब से ही हो अगर इस टेंप्स आपकी पतली है तो पतला बाइर लेंगे और अगर इस टेंप्स मोटी है तो मोटा लेंगे ऐसा नहों कि आपकी इस टेंप्स पतली है और आप बाइर जो है काफी ज़्यादा मोटा लेंगे तो वाइर आपके जो इस टैम से वे टूट जाएगी और आपको जो प्लांट वो कराब हो जाएगा और तो इस टैम से हिसाब सी यह आपको बायर लेना है और बनेशाई प्लान्ट में आपको डो है वbacks इतनी जादा करनी नहीं होती है और बनाएं भी ऐसे ही प्लान्ट जाते हैं बनेशाई जिसमें पानी की ज़्यादा जरूरत नहीं होती है तो मैं इसमें जो है वार्टिंग दो दिन में एक बार कर देता हूँ और ओबरवाटिंग बिल्कुल नहीं करनी होती है इसमें ऐसे प्लांच को ही पूंटाई बनाए जाता है जिसके ग्रोथ जो है सुल होती है तो हम थोड़ा सा इनको जो है एक दूसरे से हटा देंगे और जो फस्ट ब्रांच है हमारी उसको हम लेफ्ट साइड में रखेंगे और सेकंड ब्रांच को राइट साइड में यह हमारा फ्रेंट रहेगा देखिए और फ्रेंट भी काफी ज़्यादा ब्यूटिफुल लग रहा है आप देख सकते हैं इधर से सेट अभी तो यह उतना ज्यादा जो है लुक उस टेप कर नहीं आपाएगा क्योंकि अभी हमने वारिंग की है और कुछ महीनों के बाद इसमें जो है ग्रोथ हो जाएगी अच् तर भी तर जाएंगी थोड़ी ठीक हो जाएंगी अभी हम इसकी प्रुणिंग भी नहीं करेंगे क्योंकि इसकी जो ब्रांचेस हैं वह चोटी है जब यह ब्रांचेस बड़ी हो जाएगी तब हम इसकी जो है करेंगो आप देख सकते हैं हर तरफ से इसका एक जो लुक है वो बॉन्चाई लुक आ चुका है इसमें तो है न दोस्तों कितना ज़्यादा असान बॉन्चाई बनाना अगर आप चाहते हैं कि आप अपने प्लांट को बॉन्चाई बनाए हैं तो कैसे लगा अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें तेंकि फूर वाचिंग